नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। यहाँ पर हम आपके लिए Science के सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन लेकर आ गए हैं। पिछले 20 साल से बार बार आ रहे हैं और अभी भी जो ग्रुप डी एग्जाम हुआ था उसमें भी आए थे। 100 क्वेश्चन कराएंगे, सुपर फास्ट क्वेश्चन तो हमारे पास बहुत सारे हैं। छोटा छोटा वीडियो 10 मिनट में आपका रिवीजन कराने वाला हूँ Science का। 10 मिनट बिल्कुल हिलना नहीं है, अच्छे से ये 100 क्वेश्चन आपको सुनना है, याद कर लेना है। वीडियो को लाइक कर दीजिए यदि आप ऐसे ही सुपर फास्ट रिवीजन करना चाहते हो, Science पढ़ना चाहते हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन, अम्ल में सामान्य रूप में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो अम्ल के अंदर हाइड्रोजन पाया जाता है सामान्य रूप से। प्राथमिक स्वर्ण कितना होता है? तो प्राथमिक स्वर्ण जो होता है वो 24 कैरेट का होता है। शुद्ध सोना भी कहते हैं, 24 कैरेट शुद्ध सोना। किस पिंड का भार, किसी पिंड का भार सर्वाधिक कहां पर होगा? तो किसी भी पिंड का सर्वाधिक भार होगा ध्रुवों पर जब वो पिंड रहेगा। न्यूटन मीटर मात्रक है किसका? तो न्यूटन मीटर, मीटर ये आपका बल आघूर्ण का मात्रक कहलाता है न्यूटन मीटर। अगला क्वेश्चन, वेग समय ग्राफ में रेखा की ढाल प्रदर्शित करती किसको? तो वेग और समय का जो ग्राफ बनता है उसमें रेखा की जो ढाल होती है वो त्वरण को प्रदर्शित करेगी। कैंची उदाहरण है किसका? तो कैंची जो है ये प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, कैंची प्रथम श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है। टेलीफोन लाइन में कौन सी ऊर्जा गमन करती है? तो टेलीफोन लाइन में आपकी इलेक्ट्रिकल ऊर्जा गमन करती है। गतिज ऊर्जा का अभिव्यंजक क्या है? तो गतिज ऊर्जा होता है आपका एक बटे दो एम we square, याद रखना, क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। यांत्रिक लाभ का मान होता है, तो यांत्रिक लाभ जो भी होगा वो सदैव एक से अधिक होगा, एक से अधिक होगा, याद रखना। एक पूरे चक्र में प्रत्यावर्ती धारा माध्यमान कितना होता है? तो प्रत्यावर्ती धारा मतलब आपका एसी करंट, इसका माध्यमान होगा आपका 2, एक चक्कर की बात हो रही है। एक छाया की उत्पत्ति यह प्रमाणित करती है कि, तो छाया जो बनती है, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है, ये छाया से हमें पता चलता है जो छाया बनती है लोगों की, प्रकाश एक सरल रेखा में गमन करता है। किसी मशीन पर लगे भार तथा प्रयास का अनुपात क्या कहलाता है? तो यांत्रिक लाभ कहलाता है भार और प्रयास का अनुपात। फ्लेमिंग का बायां हस्त नियम किस पर लागू होता है? तो ये आपका मोटर पर लागू होगा, फ्लेमिंग का बायां हस्त रूल। एक पिंड का पृथ्वी की सतह से पलायन वेग कितना होता है? तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड पृथ्वी की सतह से पिंड का पलायन वेग होता है। नाभिकीय अभिक्रिया में कौन सा तत्व उपयोग में लाया जाता है? तो यूरेनियम 235 नाभिकीय अभिक्रिया में यूज में लाया जाता है। दोस्तों जिसने लाइक नहीं किया जरूर लाइक कर देना वीडियो को, लाइक जरूर कर दो, रोज ऐसे क्वेश्चन पढ़ने हैं तो। अश्वशक्ति मतलब होता है हॉर्स पावर, मात्रक किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो हॉर्स पावर जेम्स वॉट के द्वारा दिया गया मात्रक है। सूर्य के लिए पलायन वेग का मान कितना है? तो 42 किलोमीटर प्रति सेकंड सूर्य के लिए पलायन वेग का मान है आपका। कौन व्युत्पन्न मात्रक नहीं है? तो जो मोल है ये व्युत्पन्न मात्रक नहीं होता, मोल जो है व्युत्पन्न मात्रक की श्रेणी में नहीं आता। शक्ति का ऐसा यूनिट क्या होता है? तो शक्ति का ऐसा यूनिट होता है आपका वॉट, ये शक्ति का ऐसा यूनिट है। द्वितीय श्रेणी के लीवर में कौन बीच में होता है? तो द्वितीय श्रेणी का जो लीवर होता है उसमें भार जो होता है बीच में होता है। दोस्तों आपके लिए 10,000 जीके क्वेश्चन तैयार किए जिसमें कम से कम 4 से 5,000 Science के भी क्वेश्चन है। जिस जिसको वो पीडीएफ चाहिए व्हाट्सएप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। 300 रुपए की पीडीएफ सिर्फ 99 रुपए मिल रही है। ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है और 1000 बच्चों को सिर्फ 99 रुपए में पीडीएफ मिलेगी।
आप चाहें तो फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से पेमेंट कर सकते हैं। नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करो, अभी नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करो जिसको पीडीएफ चाहिए है। दस हजार क्वेश्चन है सिर्फ निन्यानवे रुपए में। एच टू एस ओ फोर किस सेल में होता है? तो एच टू एस ओ फोर ये आपका लेड एसिड सेल में पाया जाता है। पदार्थ की चौथी अवस्था क्या होती है? तो पदार्थ की चौथी अवस्था आपकी प्लाज्मा होती है, पदार्थ की चौथी अवस्था। लोहे पर जंग लगने में से उसका भार क्या होगा? तो लोहे पर जंग लगने से उसका भार आपका बढ़ जाएगा। जल एच टू ओ में अणुओं का अनुपात कितना होता है? तो एच टू ओ में दो अनुपात एक में आपके अणु होते हैं, दो अनुपात एक राइट आंसर है। वाष्प का द्रव में बदलना क्या कहलाता है? तो वाष्प का द्रव में बदलना संघनन कहलाएगा, याद रखिएगा। शुद्ध पानी का क्वथनांक कितना होता है? तो सौ डिग्री सेल्सियस शुद्ध पानी का क्वथनांक होता है। नाभिक की त्रिज्या होती है तो दस के ऊपर माइनस पंद्रह की घात मीटर नाभिक की त्रिज्या होती है। न्यूट्रॉन होता है तो न्यूट्रॉन एक आवेशहीन कण है, याद रखना, न्यूट्रॉन आवेशहीन कण है। कमेंट करके बताओ इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है, कौन सा आवेश होता है, धन आवेश या ऋण आवेश? इलेक्ट्रॉन पर कौन सा आवेश होता है, धन आवेश या ऋण आवेश? कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताओ सभी इंटेलिजेंट बच्चे। अम्ल स्वाद में कैसा होता है? तो अम्ल जो होता है ये स्वाद में आपका खट्टा होता है। सरल आवर्त गति में जो राशि नियत रहती है वह क्या है? तो सरल आवर्त गति में जो आवर्तकाल रहेगा वो आपका नियत रहेगा। सरल आवर्त गति की गतिज ऊर्जा कैसी होती है? तो प्रत्येक आवर्त में दो बार शून्य होगी गतिज ऊर्जा, प्रत्येक आवर्त में दो बार शून्य होगी। तीन हजार एंगस्ट्रम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश तरंग की आवृत्ति क्या होगी? तो एक गुण दस के ऊपर पांच की घात हर्ट्ज होगी तीन हजार एंगस्ट्रम के प्रकाश तरंग की जो है आवृत्ति। सोनोग्राफी में काम में आती है तो सोनोग्राफी में पराश्रव्य तरंगे काम में आती हैं आपकी। सी पेन मात्रक है तो सी पेन ये आपका विद्युत चालकत्व का मात्रक होता है सी पेन। पृथ्वी और चंद्रमा पर भार का अनुपात कितना होता है? तो छह अनुपात एक पृथ्वी चंद्रमा पर भार का अनुपात होता है। परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो परमाणु बम आपका नाभिकीय विखंडन पर कार्य करेगा। ईएनटी डॉक्टर किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो ये आपके अवतल लेंस का अवतल दर्पण का प्रयोग करेंगे, अवतल मिरर, लेंस नहीं, अवतल दर्पण या जो है आपका मिरर बोला जाता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है तो छह गुणित नहीं माफ कीजिएगा नौ दशमलव चार छह एक गुण दस के ऊपर पंद्रह की घात मीटर, ये एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। बायोगैस में कितना प्रतिशत मीथेन होता है? तो पचपन से पैंसठ प्रतिशत बायोगैस में मीथेन पाया जाता है। एक मील में कितना किलोमीटर होता है? तो एक मील में एक दशमलव छह जीरो नौ इतना किलोमीटर होता है एक मील में। कैंची किस प्रकार का लीवर होता है? तो कैंची जो कहलाता है ये प्राथमिक लीवर कहलाता है। पारसेक किसका मात्रक है? तो पारसेक आपका दूरी का मात्रक कहलाता है पारसेक। किसकी प्रतिरोधकता का आ, कम होती है? तो एल्यूमिनियम की प्रतिरोधकता आपकी जो है कम होती है। एक हॉर्स पावर कि, किसके बराबर होता है? तो एक हॉर्स पावर में सात सौ छियासी, सात सौ छियालीस माफ कीजिएगा, सात सौ छियालीस वाट होगा एक हॉर्स पावर में, एक एचपी बराबर।
आलंब बीच में होता है किसमें? तो प्रथम श्रेणी का जो उत्तोलक होता है इसमें आलंब बीच में होता है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए आवश्यक न्यूनतम दूरी कितनी होती है? तो 17 मीटर आवश्यक न्यूनतम दूरी होगी प्रतिध्वनि सुनने के लिए। एक आदर्श एमीटर का प्रतिरोध कितना होता है? तो एक आदर्श अमीटर होगा, उसका प्रतिरोध होगा शून्य। कमेंट करके बताइए एमीटर से क्या मापते हैं, अमीटर से क्या मापते हैं? ग्रुप डी में क्वेश्चन पूछा गया है। ये हमारी पीडीएफ में भी ये क्वेश्चन है, एमसीक्यू के फॉर्मेट में है। जिसको भी पीडीएफ चाहिए नीचे दिए गए नंबर पर कॉल जरूर कर लेना, बहुत हेल्पफुल रहेगी आपको ग्रुप डी के लिए और अदर एग्जाम के लिए। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है? तो समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या आपकी अनंत होती है, याद रखिएगा। बल का सीजीएस पद्धति में मात्रक क्या होता है? तो डाइन बल का सीजीएस पद्धति में मात्रक है। बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा कितनी होती है? तो बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा 80 किलो कैलोरी प्रति किलोग्राम होती है। बिजली के उपकरण घरों में किस क्रम में लगाए जाते हैं? तो बिजली के उपकरण घरों में समानांतर क्रम में लगाए जाते हैं। पर पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या है? तो पृष्ठ तनाव का मात्रक आपका न्यूटन प्रति मीटर है, पृष्ठ तनाव का मात्रक। प्रथम प्रकार का उत्तोलक है तो कैंची जो है ये प्रथम प्रकार का उत्तोलक कहलाएगा। समान वेग से चल रही वस्तु का त्वरण कितना होता है? तो समान वेग से चल रही वस्तु का त्वरण शून्य होगा। दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तो उत्तरोत्तर श्रृंग और उत्तरोत्तर गर्त, इनके बीच की दूरी आपकी तरंग दैर्ध्य कहलाएगी। दृश्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य परास है तो दृश्य प्रकाश की तरंग दैर्ध्य परास 4000 से 8000 एंगस्ट्रम है। एक कूलाम आवेश होता है तो एक कूलाम आवेश आपका छह दशमलव दो पांच गुणा दस के ऊपर अठारह घात इलेक्ट्रॉन एक कूलाम आवेश कहलाएगा। इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? तो छह गुणे दस, छह गुणे छह, एक दशमलव छह गुणे दस के ऊपर माइनस उन्नीस की घात कूलाम। एक स्टोरेज बैटरी का विद्युत वाहक बल निर्भर करता है तो ये इलेक्ट्रोड की प्रकृति पर निर्भर करेगा स्टोरेज बैटरी का विद्युत वाहक बल। अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं तो अस्थायी चुंबक नर्म लोहे या सॉफ्ट आयरन के बनाए जाते हैं। एक फेमटो बराबर कितना होता है? तो एक फेमटो में 10 के ऊपर माइनस पंद्रह की घात होता है एक फेमटो। दृश्य स्पेक्ट्रम की तरंगदैर्ध्य क्या होती है? तो दृश्य स्पेक्ट्रम की तरंगदैर्ध्य 3900 एंगस्ट्रॉम से 7600 एंगस्ट्रॉम होती है। 10 स्पेक्ट्रम की तरंगदैर्ध्य आपकी। अगला क्वेश्चन देखिए, पारा का परमाणु क्रमांक क्या होता है? तो पारे का परमाणु क्रमांक आपका 80 होता है। पांच जगत वर्गीकरण या पंच जगत वर्गीकरण सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो ये आर एच वीट, व्हिटेकर ने जो है प्रतिपादित किया। एक तरल में, एक तरल में सतह तनाव या पृष्ठ तनाव किस प्रकार या किस कारण से होता है? तो अणुओं, अणुओं के बीच जो ससंजक बल लगता है उसके कारण पृष्ठ तनाव या सरफेस टेंशन इसको बोलते हैं होता है। न्यूटन किसकी इकाई है? तो न्यूटन आपकी बल की इकाई है न्यूटन। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट मान किस ताप पर बराबर होता है? तो सेल्सियस और फ़ारेनहाइट माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस पर बराबर होगा, माइनस चालीस डिग्री पर बराबर होगा सेल्सियस और माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट। एक एचपी में कितने वॉट होते हैं? अभी पढ़ा था आपको 746 वॉट एक एचपी या हॉर्स पावर, हिंदी में अश्वशक्ति बोलते हैं, कंफ्यूज मत होना। पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग निर्भर करता है तो ये कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करेगा पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग। पारे तथा कांच के बीच स्पर्श कोण का मान कितना होता है? तो 138 डिग्री पारे और कांच के बीच में स्पर्श कोण का मान होता है। पारा का ऊपरी सतह होता है तो पारे का जो ऊपरी सतह होता है ये उत्तल होता है।
उत्तोलक का सिद्धांत किसने दिया था? तो आर्किमिडीज के द्वारा उत्तोलक का सिद्धांत दिया गया था। नाभिकीय अभिक्रिया में क्या संरक्षित रहता है? तो नाभिकीय अभिक्रिया में द्रव्यमान ऊर्जा ये आपका संरक्षित रहता है। रदरफोर्ड ने किसकी खोज की थी? तो प्रोटॉन की खोज की गई थी रदरफोर्ड के द्वारा। पृथ्वी के सापेक्ष मंगल पर गुरुत्वीय त्वरण जी का मान कितना होगा? तो 0.376 पृथ्वी के सापेक्ष मंगल पर गुरुत्वीय त्वरण का मान है। चिमटा किस प्रकार का उत्तोलक है? तो चिमटा जो है तीसरी श्रेणी का उत्तोलक कहलाता है। एक सेल की शुद्ध ईएमएफ मानक आ, मापन का श्रेष्ठ उपकरण क्या है? तो सेल का ईएमएफ मापना है तो आपको पोटेंशियोमीटर के द्वारा ईएमएफ नाप पाएंगे आप सेल का। श्रेणी क्रम के संयोजक में सेलों के आंतरिक प्रतिरोध का मान कितना होता है? तो ये आपका अपरिवर्तित रहेगा आंतरिक प्रतिरोध का मान। स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक क्या है? तो वोल्ट स्वप्रेरकत्व का एसआई मात्रक कहलाएगा। स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं तो इस्पात के स्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। न्यूक्लियस में होता है तो न्यूक्लियस में आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं न्यूक्लियस के अंदर। प्रतिरोधकता का ऐसा यूनिट क्या है? तो प्रतिरोधकता का ऐसा यूनिट आपका ओम मीटर कहलाता है। किसका आयाम आवेग के समान है? तो संवेग का जो आयाम होता है ये आवेग के समान है। आवेग और संवेग का आयाम समान होता है। दो लगातार शीर्ष और गर्त के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य बोला जाता है इसको। तराजू किस श्रेणी का उत्तोलक है? तराजू जो है ये प्रथम श्रेणी उत्तोलक कहलाता है। प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक कितना है? तो 78, 78 प्लेटिनम का परमाणु क्रमांक है। पृथ्वी पर शरीर का वजन कहाँ अधिकतम होगा? तो ध्रुवों पर पृथ्वी का, पृथ्वी पर आप शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिकतम होगा। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है तो डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करेगा। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में किस तरंग, किस तरंग का प्रयोग होता है? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में द्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? तो 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति। एक अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र से जाने वाली किरण के लिए आपतित कोण कितना होगा? तो 90 डिग्री सेल्सियस आपतित कोण होगा। पेंसिल की लेड किसकी बनी होती है? तो पेंसिल की लेड आपकी जो है ये ग्रेफाइट की बनी होती है। एक नॉट बराबर कितना मील प्रति घंटा होता है? तो एक दशमलव एक पांच मील प्रति घंटा बराबर एक नॉट. टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? तो 3422 डिग्री सेल्सियस टंगस्टन का गलनांक होता है। वर्ण विक्षेपण की खोज किसने की? तो वर्ण विक्षेपण की खोज आइजैक न्यूटन ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में की है। किरणों, किरणों यूवी रेस से किस गैस रिएक्शन द्वारा ओजोन गैस बनती है? तो O2 के द्वारा ओजोन गैस बनती है यूवी रे, जब यूवी किरणों को छोड़ेंगे आप। एलईडी के सिद्धांत पर ग्लो करती है तो क्वांटम सिद्धांत पर एलईडी ग्लो करती है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र क्या है? तो C A S O four into half H two, आधा H two, plaster of Paris. पृथ्वी के सापेक्ष चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार कितना होगा? एक बटे छह होगा। और आज का आखिरी क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है कि एक किलोवाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? तो तीन दशमलव छह गुणे दस के ऊपर छह की घात जूल बराबर होता है एक किलोवाट घंटा। दोस्तों यदि आपको क्वेश्चन अच्छे लगे, Science स्ट्रॉन्ग करनी है, मैं फिर से बोल रहा हूं, पीडीएफ जरूर परचेस करना। ग्रुप डी में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, निन्यानवे रुपए में मिल रही है तीन सौ रुपए की पीडीएफ। जिस जिसको पीडीएफ चाहिए हो जरूर आप जो है व्हाट्सएप पर आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। किस किस को और ऐसे वीडियो चाहिए कमेंट करके बताओ। दोस्तों के साथ शेयर कर दो, ग्रुप में व्हाट्सएप पर भेजो, सबको सबको व्हाट्सएप पर भेजो जिस जिसको और ऐसे वीडियो चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।